राहुल अपने गांव लौटते वक्त एक Kabristaan से गुजर रहा होता है। एक लंबा सा चमगादड़ की शक्ल का कोई राक्षस गड़े मुर्दे को उखाड़ कर खा रहा था। ठीक उसी वक्त वो शैतान भी राहुल की मौजूदगी महसूस करने लगा। राहुल उस Kabristaan के रास्ते पर तेजी से आगे बढ़ रहा था, लेकिन चलते चलते ही उसे अपना शरीर भारी लगने लगा। उसे ऐसा लग रहा था जैसे कोई उसके पीठ पर चढ़ा हो। उसे उसका घर सामने दिखा। राहुल की मां दरवाजा खोलती है। राहुल अपने कमरे में जाता है। आज सफर में थकावट के कारण उसे नींद आने लगती है। एकदम गहरी नींद ले रहा था तभी उसकी गर्दन पर किसी ने हाथ रखा। उसकी छाती पर उसे बहुत भारी वजन महसूस होने लगा। राहुल की एकदम से आंख खुल गई और वो तेज हांफने लगा। जब राहुल के अंदर से कोई और और अब उसके बाल भी झड़ना शुरू हो गए थे। बाबा को बुलाया। मां ने बाबा ने अपनी योजना शुरू की। राहुल की रूह लगातार छटपटा रही थी। उसके अंदर बाबा को धमका रहा था। राहुल के भीतर से अब जानवरों के चिल्लाने गुर्राने की आवाज निकलने लगी। ठीक उसी समय एक दूध वाला उसी Kabristaan के करीब से गुजर रहा था। उसी वक्त राहुल के अंदर से एक भयानक राक्षस उभर कर निकला, जो सीधा उस दूध वाले की तरफ दौड़ गया और उसकी डेड बॉडी को खाने लगा। तभी राहुल की आत्मा उसके शरीर से निकल गई और फिर वो शैतान राहुल के मृत शरीर को उसी Kabristaan में ले गई। राहुल के डेड बॉडी को वो शैतान बहुत लालसा और चाव के साथ खाता रहा। वो बाबा भी अपने रास्ते चले गया।